तो हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सभी लोग उमीद होगा आप लोग अच्छे होंगे तो दोस्तो आज के इस वीडियो में लेकर आच चुका हूँ कि दोस्तो अगर आपके फोन में वाटसअप पर कोई भी नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिला यहाँ पर आपको कोई भी वाटसअप पर मेसेज करता है तो आपको कोई भी नोटिफिकेशन यहाँ पर सोर नहीं हो रहा है तो कैसे दोस्तों आप अपने WhatsApp के notification को enable कर सकते हैं जिससे आपको कोई भी वहाँ पर message करता है तो यहाँ पर आपको screen पर यहाँ पर देखने को मिल लाएगा तो दोस्तों वीडियो को start करने से पहले चैनल को जोरु से subscribe कर देना और बेल आइकन जरूर दबा देना देखने को मिलता है तो simply यहाँ पर आपको notification पर क्लिक करने के वाद कुछ चीज तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है दोस्तों यहाँ पर ऊपर की तरफ राइट साइट में यहाँ पर त्री डॉट का जिस पर क्लिक कर देंगे दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के वाद यहाँ आपको reset notification settings का ऑप्शन से देखने को मिलता है मतलब कि दोस्तों अगी तक आपने WhatsApp पर जितने भी setting किया होंगे यहाँ पर इसे reset कर देते हैं तो वो सभी setting हट जाएगा और पहले जैसा आपका setting हो जाएगा तो simply दोस्तों यहाँ पर आपको reset setting पर यहाँ पर click कर देंगे अगर दोस्तों फिड भी इस टिक से आपका notification नहीं आता है तो simply आपको अपने phone में setting वाले app को open कर लेना है दोस्तों यहाँ पर open करने के बाद यहाँ पर आपको app management का option देखने को मिलता है इस पर click कर देना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको app list पर click कर देंगे दोस्तों यहाँ पर click करने के बाद आपके phone में जितने भी app होंगे यहाँ पर आपके show हो जाते हैं है यहाँ पेसल होने का दोस्तो सिर्दिया अपर आपको अपने फोन में वाटसअप अएपट को यहाँ पर ढून लेता हो दोस्तो यहाँ ठोभे करने कोदिगे इस stri नहीं हैं यहाँ पर अफ है मतलब कि दोस्तें यह आप रहेगा तो आपके पास कोई भी नौटिफिकरिकेशन देखने को नहीं मिलता है तो इसको आपको अनेबल कर देंगे दोस्तें आप अपकी जितने नोटिफिकेशन है आपके सो होने लग जाएंगे तो दोस्ते ये वीडियो आपको यूस्फुल लगा हुआ होगा तो वीडियो को जो इसे लाइक कर देना चैनल को सस्क्राइब और बेल आइकन जरूर दबा देना